नमस्कार दोस्तों सौगत है अपसे भी का हमारे जीनोक यूटूब चैनल पर दूस्तों इस वीडियो में बात करेंगे परयाबरं करेंड फेर 2022 वेरी विडियो कंप्लीट वीडियो लास्ट सेक्स मन्त की करेंड फेर है वीडियो को अन तक जरूर देखना तो चली स्टार्ट कर लेते हैं पहले कोशन के साथ पहले कोशन है दोस्तों सितंबर 2022 में भारत ने किस देश के साथ जैव विविता सरचन के छेत्रे में MOU होता है दोस्तों Memorandum of Understanding किया है यानकि एक समझवावते पर हंस्ताक्षड किया है तो भारत ने दोस्तों यह नेपाल के साथ किया है य या बायो डाइवर्सिटी कंजर्वेशन होता है एक ही बात है दोस्तों इसे वनों वनने जीवों परयावन जैव विविता सरचन और जलवाईयों परयवतन के छेत्र में पार्टियों के भी सहय को बड़ावा देने में मदद करेगा यानि कि भारत और नेपाल के बीच हाल क्लिक करें जिससे का हमारी वीडियो की रेगुलर नौट विकेशन आपको प्राप्त हो सके वीडियो पसंद आ रही है लाइक शेयर और अपने वैलिविल कमेंट जरूर करते रहें दोस्तों अगर आप हमें आर्थिक साहता या मोनेटरी पंड देना चाहते हैं तो आप हमे 2022 में नदी के सतत विकास के लिए सरकाने कौन सा नया मोडल लौंच गया तो इस मोडल का जो नाम है वो नाम है अर्थ गंगा ये आपको ध्यन में रखना है ये काफी चर्चा में चला है दोस्तों इसका लोगों भी आप देख सकते हैं अर्थ गंगा बहती गंगा बढ़ता जीवन यह आपको धन में रखना है और यह नया मॉडल है दुस्तो सस्टेनिबल डेबलमेंट ऑफ रिवर यानि कि नदियों के सतत विकास के लिए इसका नाम रखा गया अर्थ गंगा बेसिकली इसका जो अब्जेक्टिव है यह अब धानना पूर में गंगा नदी से समधित आर्थ गतिविदियों पर ध्यान केंद्रित करके गंगा और इसके आसपास के छित्रों के सतत विकास पर केंद्रित है यान कि गंगा के आसपास जितनी भी नदी है उनसे डिलेटेट जितने भी शेहर है उनसे विकास किया जाएगा साथ के साथ जो शेहरों के आसपास जो दूशित हो गई है दोस्तो नदी उनका भी विकास किया जाएगा प्रॉपर तो इस मोडल का नया नाम रखा है अर्थ गंगा यह आपको धन में रखना है दोस्तो अगले कुशन पर चलते हैं सितंबर दोजार बाइस में फारत का पहला तरल प्रकतिक गैस या लुकिफाइड तो यह इंडिया का पहला एनजी फ्यूल्ड ग्रीन ट्रकवनнес फ्यूट्रिंग प्रॉंट का लांच किय गया द नितिन कीडगरी के दोर है कहाँ पूने में चाकन दिया का पहला ग्रीमींव फ्यूचूरिंग प्रॉंठ प्रॉंच किया गया यह आपको धन में रखना के दौरा अन्वील्ड किया गया यानि की बनाए गया ब्लू एनरजी के दौरा बनाए गया और इसका जो इनॉगरेशन है वो जो भारत के जो सडक मंत्री हैं जिनका नाम है नितिन गटकरी उनके दौरा इसकी लौंचिंग की गई इंडिया का पहला एल एंजी फ्यूल्ड ग भारत में 75 हैं यह आपको धहन में रखना है टोटल नंबर ऑप साइट 75 हो गई है पहले कमते अब बढ़कर 75 हो गई है यह आपको धहन में रखना है अगर मैं वर्ल्ड लेवल की बात करूं तो सबसे ज़्यादा रामसर साइट है वो यूके में हैं जिस में करीब 175 साइट वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा जो रामसर साइट है वो इंग्लैंड में है और भारत में 75 होई बता सकता है कि भारत का कौन सायसा राज्य है जहां सबसे यह रामसर साइट पाई जाती है या अधी सूचित है कमेंड में जरूर बताईएगा अगला कुशन देख लिए अग किया तो दुस्तों यह किया संहिक राष्टे महासभा के दोरा इसे इंगलेश में कहते हैं यू एन जेनल असेम्बली या यू एन जी के दोरा यह माना गया है उसने हल्थी एन्वार्मेंट को हीमन राइट डिक्लियर किया यह आपको ध्यान मेरकना दुस्तों इसके लिए कि कुछ देशों ने वोट नहीं किया कुछ देशों ने विरुद वोट किया लेकिन यह माना गया है कि हेल्थी एन्वार्मेंट को अब हीमन राइट गोशिक कर दिया गया किसके दोरा सेंक राष्ट महासभा के दोरा यह आपको ध्यान मेरकना है बेसिकलि इस प्रताव के सच शस्त और सतत प्रैवान का अधकार माना विदकर भन जाएगा यह आपको ध्यन मरकना है अगर दो जर बाइस में किस राजय में एक दुरूलब पौदे भारती है लिपिस्टिक पौदे की खोजगी दोस्तो यह लिपिस्टिक की तरह लगता है यह पोदा बेसिकलि यह उनना चल पदेश में और यह पहले भी पाया जाता था लेकिन अभी इसकी दुबारा री डिसकवर हुआ है दोस्तो सौ सालों बाद यह आपको इंपोडेंट एक्जाम में पूछे आ सकता है इसका जो नाम है इसे हम लिपिस्टिक प्लांट भी कह सकते हैं दोस्तो बेसिकल इसका जो बौटैनिकल नीम है वह ऐसकी नैंथस मॉनिटेरिया है दोस्तो और इसे इंडियन लिपिस्टिक के रूप में जाना जाता है भार्तिय लिपिस्टिक पौदें के रूप में भी जाना जाता हाली में इसकी खोच अनौचल पदेश में हुई कितने साल बाद? सौ स जो कि पच्छ मंगल की राजदानी है और यह पहली भारत की पहली मेट्रो सिटी बन गई है जैब विटा रेइस्टर तयार कने वाले यह आपको धन में रखना है दोस्तों और बेसिकली इस दस्ता बेच का जो निर्माड है वो कुलकता नगर नगर बेसिकली कुलकता जिलाहे सिटी है इसका एक नगर निगाम है दोस्तों और इसकी एक मेनेजमेंट कमिटी है इसका नाम है विडो वर्सिटी मेनेजमेंट कमिटी बीमसी के दौरा यह कि अभी गया है इस दस्ता बेच का निर्माड यानि कि जो दस्ता बेच का नाम है जैब विविता रेइस्टर इसक तो दोस्तो इंडिया का पहला पोटेबल रूफ टॉप सोलर सिस्टम है जो की स्तापित किया गया गुजरात के गंदीनेगर में गंदीनेगर क्या है राजदानी है गुजरात की और यहां पर एक तेमपल है दोस्तो जिसका नाम है स्वामी नारायन अक्षरदाम टेमपल और यहीं पर भारत का पहला पोटेबल रूफ टॉप सोलर यह सिस्टम इस्तापित किया गया यह आपको धन में रखना कहां पर गंदीनेगर में अगले कुशन की में बात करूँ अपरेल 2022 में भारत की पहली कार्बन न्यूट्रल कार्बन टठस पंचायत कौन बन गई है तो दोस्तो यह जो बन गई है पल्ली पंचायत बन गई यह बहुत बार करें फेर में चर्चा में रही थी पल्ली पंचायत दोस्तो जो की जमुकश्मी संगशाशित राज्यमें इस्तेत है यह आपको ध अगला कुशन देख लेते हैं अपरेल 2022 में किस देश ने दुनिया की सबसे बड़े इलेक्टिक क्रूज चाहज की यात्रा संचालित की यह आपको धेन में रखना वेरी वेरी इंपूरेंट कुशन है यह विश्का सबसे बड़ा इलेक्टिक क्रूज है दुस्तो और यह ईसे काम दोस्तो चैना लॉंच करता है जो चैना नहीं लॉंच किया इस क्रूज का याद रखना दोस्तो यंग्जे रिवर 3-os video का जो कि डिवलेबिया इक्तरी की रिवर और वही पर दोस्तो यह राश भीन्च विश बो गदकर कुश सबसे बड़ा याविश का सबसे अगले कुशन पर चलते हैं अप्रेल 2022 में देश की पहली स्टील रोड का निर्मार के शेर में किया गया कई बार मैं आपको बता भी चुका हूँ यह इंडिया की पहली स्टील लोड है जो की गुजरात के सूरत में यह बनाई गई है यह आपको धन में रखना है बेसिकली धेश्ट होता है कचरा होता है दुश्छ उससे यह निरमित की गई है और करेंट में स्टील स्टील रोड चल्चा में रह रही है यह आपको धन में रखना है यह बनाए जा रही है बि ए आरो स्ओरी BSF के लॉर्स के दोड़ कहां पर अर्णाचल प्रदेश में यह आपको धिन में रखना है दूस्तों यह से दोरा बनाया जा रहा है दूस्तों अगला कुशन देख लेते हैं दूस्तों अप्रेल 2022 में किस वर्ष तक क्रशी छेत्र में डीजल को नभी नहीं करें नहीं है यह रिन्यूवल एनर्जी से कर लक्ष रखा गया है यानि कि जो डीजल है वह जो रिन्यूवल एनर्जी ए उससे बदला जाएगा किसमे क्रशी के छित्र में या अपके धिन में रखना है तो इसका जो टारगेट यह रंखा गया है वह 2024 रखा गया है यानि कि डीजल को न भी नहीं करें नहीं है उर्ज न की गई कि 2024 तक हम दोस्तों जो क्रेशी छेत्र में डीजल को रिनेवल एनरजी में बदल देंगे अगले कुशन देख लेते हैं अगस दोजर बाइस में खारे पानी से जलने वाली देश की पहली लालकेशी का नाम है तो दूस्तों इंडिया का इंडिया रखनी है याद इंडिया अफास सालाइन वाटा एलेडी लेम का नाम क्या रोशनी है और इसका विकास किसे ने किया है इसका विकास नेशनल इंस्टिटुट ऑफ ओशियन टेक्वनोजी के दोरा किया गया है अगला कुशन देख लिएते हैं दोस्तो कौन अडानी गुरूप भरत का अडानी गुरूप और इसके साथ किसके देश के साथ समझोता किया है तो दोस्तो यह क्या है फ्रांस देश के साथ यह आपको धन में रखना है दोस्तो फ्रांस की एक कंपनी है दोस्तो जिसका नाम है टोटल एनरजी यानिकि अडानी ने टोटल एनर्जी के साथ वर्ल्ड का सबसे बड़ा ग्रीन हाइडोजन इको सिस्ट्रम बनाने के लिए अपना करार किया यह आपको धहन में रखना है इसमें जो अडानी गुरूप है वो इन्वेस्ट करेगा करीब पचास बिलियन डॉलर यह भी आपको धहन में रखना द तो दोस्तों यह किया जाएगा लदाक की राजदानी ले मैं लदाक जो की एक यूनियन टरिटरी है इसकी एक अपनी राजदानी है जिसका नाम है ले और यहां पर गदों के लिए भारत का पहला संड़ चड़ पार्क साबित किया जा रहा है यह आपको धिन में रखना है अगले कुशन पर चलते हैं अप्रेल 2022 में नेशनल जेगोराफिक सोसाइटी ने किस परवत चोटी पर विश्का सबसुचा मौसम इस्टेशन इस्ताफित किया यह यह वैदर और कास्स टेशन तो दुस्तों यह वर्ल्ड का हाइस वैदर इस्टेशन इस्ताफित किया जा च लेकिन यह जो वैदर इस्टेशन है यह 8830 मीटर की हुचाई पर इस्ताफित किया गया है इसके दौरा नेशनल जोगराफिक सोसाइटी के विग्यानिक हो की दारो यह आपको धन में रखना है दुस्तों और माउंट आवरेस पर यह सब से हुचा मौसम इस्टेशन इस्टे की गई तो दुस्तों इंडिया पस बायो गैस पावर इवी चार्ज आ रहे दुस्तों जो कि लॉंच किया गया महाराष्ट की राजदानी मॉंबई में यह आपको धन में रखना है किसके दौरा लॉंच किया गया एक कंपनी है जिसका नाम है एरो केर क्लीन एनरजी उसके दौरा है दुस्तों इस चार्जिंग इस्टेशन की शुरुबात की गई जो कि दुस्तों जैवीदन से चलता है जो कि जैवीदन से एवी चार्ज करता है यानि कि जो जतनी भी कार है उनको चार्ज किया जाता है और एवी कहां से चार्ज होती है यह बायो गैस से यह चार् पावर प्लांट है जिसकी जो च्छमता है 390 मेगा बाट की है यह आपको ध्यन मे रखना है यह धहली मेर रजस्तान के जसल मेर में लॉँच किया गया यह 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 इसके दोरह अडानी फाइबरिड एनरजी लिम्टेट के दोरह यह अडानी एनरजी के दोरह यह जसल मेर रजस Sky Reserve कहां बना जाएगा? double star question है, ट्रिपल इस्टार कोशन है exam मैं पूछा ही पूछा जाएगा. यह भारत का पहला Dark Sky Reserve है जो के दोस्तों बना जा रहा है लद्दाइक में? कहां बना जा रहा है? लद्दाइक में बना जा रहा है. लद्दाइक में एक century है, जिसका नाम है बेसिकली जो सेटप किया जा रहा है डिपार्टमेंट आप साइंस एंड टेक्नलोजी के दौर रहा है इस्तापित किया जा रहा है अगले कुशन पे चलते हैं दोस्तो सितमबर 2022 में किस कमपनी ने दुनिया का सबसे बड़ा कारवन फाइवर प्लांट बनाने की घोश्न की तो दोस्तो इंडिया फास्ट एंड वर्ल्ड का लार्जेस कारवन फाइवर प्लांट बनाय जा रहा है दोस्तो Reliance Industries के दोरा यह आपको ध्यन में रखना है दोस्तो Reliance Industries के जो चेयर में मुकेश हमबानी है दोस्तो और यह इनका जो investment लग रहा है दोस्तो भारत का जो भारत का नहीं विश का सबसे बड़ा carbon fiber plant बनाने में करीब 75,000 करोड उर्पे इसमें लागत cost आईगी और यह गुजरात के हजीरा में बनाया जा रहा है यह भी अपको ध्यन में रखना है कहां बनाया जा रहा है हजीरा में किस के दौरा Reliance के दौरा कितनी cost investment लग रहा है 75,000 करोड और इंडिया का नहीं यह विश का सबसे बड़ा carbon fiber plant होगा अगले question बें जलते हैं जुलाई 2022 में चर्चा में राज Just Stop Oil परयावन कारे करता किस देश से समझ देते हैं दोस्तो कुछ परयावन कारे करता हाली में काफी चर्चा में रहते हैं परयावन करेंट फेर की देश्टी से जिसका नाम था Just Stop Oil यानि कि उसमें ही पिचार करते थे इनके गुरुप का नाम भी Just Stop Oil हो गया यह आपको धन में रखना और यह किस देश से रिलेटेड हैं कि दोस्तो इंग्लैंडेस से रिलेटेड हैं, उनाइटेड़ गिंग्डेम से रिलेटेड हैं, बैसिकली यूप में यह प्रदर्शन कर रहे हैं जो नहीं नहीं कंपनी फैडूजल्म फॉजल्पी से रिलेटेड उनको प्रदक्शण रुकवाने में उनको लाइसेंसिंग दिलबाने में ये प्रदर्शन यानकी ग्रोथ प्रदर्शन कर रहे हैं इनके गुरुप पनाम है जस्ट स्टॉप ओल और हाली में काफी चर्चा में भी रहे थे अगले कुशन पे जलते हैं दोस्तो जुलाई 2022 में किन राज्यों ने सिंगल यूज प्लास्टिक पर पतिबंद लगा दिया तो दोस्तो एक जुलाई से सिंगल यूज कुछ राज्यों ने पतिबंद लगा दिया जिसमें पंजाब और हिमाचल पदेश दो ऐसे राज्यों ज जो की फारत के प्रयावन मिनिस्टर ने दुस्तों जिनका नाम है भूपिंदर यादव उनके दौरा ये मस्कट लॉंच किया गया जिसका नाम रखा गया प्रकति ये बेसिकली प्रयावन के विशे में जागरुता फैलाने के लिए ये शुवंकर लॉंच किया है बहतर प्रय जो मस्कट का सीधा संबंद है दुस्तों प्लास्टिक पॉलूशन से है सिंगल यूज प्लास्टिक पॉलूशन से ये आपको धन में रखना है कि प्लास्टिक पदूशन को कम करना है अगले कोशन पे चलते हैं अगस 2022 में HPCL ने गोबर से संपिडित पहले बायो गैस प्रय प्रयोजना को लॉच्ट के आपको धन में रखना है इसके दौरा हिंदुस्तान पेट्रॉलियम कॉर्पेशन लिम्टे इसकी फिलफॉर्म होती है उसके दौरा यह जो काव डंग होता है यानकि गोबर जो होता है उससे कंप्रेस बायो गैस प्रोजेक्ट लॉच्ट किया है कहां पर राजस्तान के संचौरों में किसमें है एच पी सीयल ने है अगले कुशन बेजलते हैं अगस 2022 में पारच की पहली सवदेशी रूप से विकसित हाइडोजन एधन सेल बस को कहां लॉंच किया गया है तो दोस्तों यह जो लॉंच किया गया है महराश्ट के पूने शेयर में लॉंच किया गया है और इंडिया की पहली हैडोजन फ्यूल सेल बस है यह आपको धन में रखना है जिसका विकास के पी आएटी सीए सीएसाई यार के दोरह ही किया गया डबल श्टार कुशन है दोस्तों अगला कुशन देख लेते हैं परयावन निश्पादन पहुत ही खराब हाइए है मैंने आपको चीएक सहर्जन ही देखी तो इसमें बात किती बहुत ही खराब है की बहुत ही बहुत ही बतर राख आईए हिंडिया की जो राख आई है दोस्तों ने और ऐसम Barkhag की इन बिश में प्रयावन यानि कि प्रयावन बहुत पदूशित हो रहा हैभारत का। बड़ जाते हैं दो सो फैक्टरियां भी देखी जाती है और भी कई इसमें आकड़े देखे जाते हैं उसके इसाप से इंडिया का जो रैंक है सबसे बॉटम कंट्री पर आ गया है इंडिया एक्सवश्ती रैंक है इंडिया की अब बात करूँ सबसे सचिपर, वन किस देश क जिनकि डेन्मार्क इस सूची में नंबर वन पर बना हुआ है दोस्तों और इस सूच कांग में कुल मलाके 180 देश सामिल किये गए थे जिसमें पहली रैंक डेरमार को मिली और सबसे 180 मी रैंक मिली बॉटम जो रैंक मिली वो इंडिया को मिली यह आपको धेन्मेर्क ना दूस् यह आपको धेन्मेर्क ना दूस्तों इसका चालू नहीं हो गई इसका काम चालू हो गया दूस्तों और यह कुल कता मेट्रो रेल कॉर्परेशन के दौरा यह मेट्रो टरनल बनाया जा रहा है यानि कि पानी के अंदर से पानी कौन सा हुगली न दी आपने देखी होगी तो डेंजरस अर्थ एक पुस्तक है उस पर जरूरो बात करेंगे तो दोस्तों हली में बुक पॉब्लीश की गई ती देंजरस अर्थ यह कितिव के दौरा लिखता है दौस्तों हली में जो एलन प्रेगर हैं दोस्तो मरीन बायलोजिस्ट है या उनके दोरा ये लिखी गई है इनका नाम है एलन प्रेगर नाम है दोस्तो और हाली वेन ओना है डेंजरस अर्थ कुस्तक लांच गी आपको धिन में रखना दोस्तो अगले वीडियो को साथ देखा फ्रमा आज रूँगा पहुत पहुत थन्यवाद